तो गाइस जब से हमारे Free fire के अंदर new update आया है, उसके बाद से गाइस हमारा Free fire के अंदर एनिमी के हेड पे aim lock हो ही नहीं रहा है, क्योंकि भाई जो हमारी पुरानी sensitivity setting थी जिसके मदद से गाइस हम लोग एनिमी के हेड पे aim lock बहुत आराम से कर देते थे, अब वे sensitivity setting work ही नहीं कर रही, क्योंकि भाई जो पहले sensitivity हुआ करती थी वे हंड्रेड परसेंट हुआ करती थी, बट गाइस update के बाद इसको गरेना वालों ने बढ़ाकर टू हंड्रेड परसेंट पे कर दिया है। लेकिन गाइस मैंने बहुत प्रैक्टिस करी, फाइनली गाइस मुझे यहाँ पर एक ऐसी sensitivity setting पता चल चुकी है जो गाइस यार बहुत आराम से हम लोग गाइस एनिमी के हेड पे ऑटो aim lock करके उसको बहुत आराम से HEADSHOT मार पाएंगे। एंड गाइस आप लोग को एक बेस्ट फायर बटन का साइज भी प्रोवाइड कराऊंगा। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग देखते रहिएगा। एंड गाइस अगर आप लोग चैनल पर न्यू हो, पहली बार आए हो, तो प्लीज यार सभी लोग इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके अपना Free fire का लेवल एंड रैंक जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। और हाँ गाइस आप सभी लोग मुझे जाकर इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टा का नेम है गाइस UNIQUE FF TIPS। चलिए फाइनली आज की धमाकेदार वीडियो को तुरंत ही स्टार्ट कर देते हैं।
खाओ माँ कसम।
ये रही हमारी sensitivity setting जो कि हम लोग को Free fire की तरफ से डिफॉल्ट प्रोवाइड कराई जाती है। एक बार मैं फिर से इसको आप लोग के सामने रीसेट कर देता हूँ। एंड इसमें सबसे पहले नीचे से ऑप्शन आता है फ्री लुक का। And free look Free Fire की तरफ से डिफॉल्ट 65 प्रोवाइड कराया जाता है, लेकिन फ्री लुक के अंदर कोई भी aim lock का ऐसा सिस्टम नहीं होता है। लेकिन गाइस अगर आप लोग का फ्री लुक इस पे 65 पे अच्छे तरीके से रोटेट नहीं होता है, अटकता है, आप लोग लेफ्ट राइट इसको अच्छे तरीके से रोटेट नहीं कर पाते हो, तो सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने फ्री लुक की sensitivity setting को इंक्रीज करके आप लोग इसको 188 पे सेट कर देना। उसका जो आप लोग का फ्री लुक का बटन है वो बहुत इजीली गाइस यहाँ पर लेफ्ट राइट आगे पीछे रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा एंड कभी भी अटकेगा नहीं। तो जरूर से आप लोग अपने फ्री लुक को 188 पे सेट कर लेना। तो गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली sensitivity setting है वो है गाइस यहाँ पर स्नाइपर स्कोप। और स्नाइपर स्कोप के अंदर गाइस aim lock बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर गाइस आप लोग अपने स्नाइपर स्कोप को 50 पे यूज़ करते हो तो गाइस आप लोग का डिफॉल्ट एक भी बुलेट एनिमी के बॉडी या फिर हेड पे aim lock नहीं होता है एंड आप लोग का सारा बुलेट एनिमी के लेफ्ट राइट से निकल जाता है। अगर आप लोग को एनिमी को मारना होता है तो आप लोग ऐसे स्कोप ओपन करके तब एनिमी को बॉडी शॉट या HEADSHOT मारते हो, जिसमें गाइस बहुत टाइम लगता है एंड एनिमी तब तक आप लोग को मार के चला जाएगा। तो गाइस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने स्नाइपर स्कोप की sensitivity को इंक्रीज करके 200 पे सेट कर देना। उसके बाद स्नाइपर से आप लोग का हर एक शॉट एनिमी के बॉडी एंड हेड पे aim lock होना स्टार्ट हो जाएगा, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो। मेरे यहाँ पर सारा बुलेट एनिमी के बॉडी एंड हेड पे लॉक हो रहा है, ठीक है। जरूर से आप लोग भी अपने स्नाइपर स्कोप को 200 पे सेट कर लेना। गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली sensitivity setting है वह है गाइस यहाँ पर फोर एक्स स्कोप। और ये Free Fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को 65 प्रोवाइड कराई जाती है। अगर गाइस आप लोग अपने फोर एक्स स्कोप को 65 पे यूज़ करते हो एंड अपना स्कोप ओपन करते हो तो जो आप लोग का aim lock होता है वो एनिमी के बॉडी पे लॉक हो जाता है। आप लोग कितना भी ड्रैग करते हो आप लोग का HEADSHOT नहीं लगता। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने फोर एक्स स्कोप की sensitivity को इंक्रीज करके आप लोग भी इसको भी कैसे 200 पे सेट कर देना। उसके बाद जैसे गाइस आप लोग यहाँ पर स्कोप ओपन करोगे डायरेक्ट आप लोग का जो एम है वह एनिमी के हेड पे लॉक हो जाएगा एंड गाइस बस आप लोग को ओनली रेड नंबर एंड बस HEADSHOT ही लगेगा।
तो गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली sensitivity setting है वो है गाइस यहाँ पर टू एक्स स्कोप और ये Free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को 75 प्रोवाइड कराई जाती है। और गाइस अगर आप लोग इस पे अपने टू एक्स स्कोप को ओपन करते हो तो इसमें भी गाइस सेम फोर एक्स स्कोप की तरह आप लोग का जो एम होता है वह एनिमी के बॉडी पे ही लॉक हो जाता है। आप लोग कितना भी ड्रैग कर लो, कितनी भी कोशिश कर लो, आप लोग का एनिमी के हेड पे aim lock नहीं होता। तो इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने के लिए सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने टू एक्स स्कोप की sensitivity setting को इंक्रीज करके आप लोग इसको वन पे सेट कर देना। उसके बाद जैसे आप लोग टू एक्स स्कोप ओपन करोगे डायरेक्ट जो आप लोग का एम है वो एनिमी के हेड पे ही चला जाएगा। एंड गाइस आप लोग का एनिमी के हेड पे aim lock हो जाएगा एंड आप लोग का बहुत ज़्यादा HEADSHOT लगेगा, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो। गाइस हमारे Free fire के अंदर एनिमी के हेड पे aim lock करने के लिए रेड डॉट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गाइस यार Free fire की तरफ से रेड डॉट डिफॉल्ट 85 प्रोवाइड कराया जाता है। और गाइस इस पे आप लोग अपने रेड डॉट को 85 पे यूज़ करते हो तो आप लोग का Free fire के अंदर जो बुलेट होता है वो बहुत ज़्यादा रिकॉयल करता है। एंड इसकी वजह से गाइस आप लोग का एनिमी के हेड पे aim lock ही नहीं होगा, क्योंकि सारी बुलेट आप लोग की एनिमी के आजू बाजू से निकल जाएगी एंड आप लोग का बहुत ज़्यादा बॉडी शॉट भी लगता है। तो इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली आप लोग क्या करना कि अपनी रेड डॉट की sensitivity को इंक्रीज करके 119 पे सेट करें। जैसे गाइस आप लोग इसको एक सौ नब्बे पे करोगे, गाइस जैसे आप लोग इसको 190 पे करोगे उसके बाद आप लोग देखोगे कि आप लोग का यहाँ पर एक भी बुलेट रिकॉयल नहीं हो रहा है एंड जो आप लोग का एम है वो एनिमी के हेड पे लॉक हो चुका है एंड आप लोग का बहुत ज़्यादा HEADSHOT लग रहा है, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो कि मेरा कितना ज़्यादा HEADSHOT लग रहा है। तो जरूर से यार आप लोग अपने रेड डॉट को 190 पे सेट कर लेना। गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली sensitivity setting है वो है गाइस यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट sensitivity setting अगर आप लोग को एनिमी के हेड पे aim lock करना है तो। और गाइस इसका नाम है यहाँ पर जनरल sensitivity setting, जो कि हम लोग को Free fire की तरफ से डिफॉल्ट 65 प्रोवाइड कराया जाता है। और गाइस आप लोग अपने जनरल sensitivity setting को 65 पर रख के गेम खेलते हो तो सबसे पहले तो भाई आप लोग का यहाँ पर फोन अच्छे तरीके से ही रोटेट नहीं होता है, आप लोग जो डिस्प्ले क्वालिटी होता है वो बहुत हार्ड हो जाता है, इसकी वजह से आप लोग मूवमेंट स्पीड भी नहीं कर पाते। एंड बात करें HEADSHOT की एंड aim lock की, तो कैसे आप लोग का जो एम होता है वो एनिमी के बॉडी पे ही लॉक हो जाता है। अगर आप लोग ज़्यादा ड्रैग करते हो तो आप लोग का एम हवा में चला जाता है एंड आप लोग का यहाँ पर एक भी बुलेट भी नहीं लगता। तो गाइस सिंपली इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोग क्या करना कि अपनी जनरल sensitivity setting को इंक्रीज करके आप लोग इसको 183 पे सेट कर देना। उसके बाद गाइस आप लोग का फोन का जो डिस्प्ले है वो एकदम ही स्मूथ हो जाएगा, आप लोग का मूवमेंट स्पीड बहुत अच्छा हो जाएगा। एंड बात करें यहाँ पर HEADSHOT की एंड aim lock की, तो आप लोग का जो एम है वो एनिमी के हेड पे लॉक हो जाएगा। उसके बाद गाइस आप लोग का बहुत ज़्यादा HEADSHOT लगेगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। मेरा यहाँ पर ओनली रेड नंबर आ रहा है, एक भी बॉडी शॉट नहीं लग रहा है। जरूर से आप लोग अपने जनरल sensitivity setting को 183 पे सेट कर लेना। गाइस ये तो बात हो गई हमारी sensitivity setting की। अब गाइस बात करते हैं फायर बटन साइज के बारे में। तो गाइस आप लोग देखो मेरा जो फायर बटन का साइज है वो है गाइस यहाँ पर 49। एंड गाइस चाहो तो आप लोग इस फायर बटन साइज को यूज़ कर सकते हो। अगर इस पे गाइस आप लोग का HEADSHOT नहीं लगता है, aim lock नहीं होता है, तो गाइस जरूर से आप लोग जिस भी फोन के अंदर गेम खेलते हो वे किस कंपनी का फोन है एंड कितनी GB Ram का है, अगर वे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दोगे तो मैं आप लोग के लिए यहाँ पर एक बेस्ट फायर बटन का साइज रिप्लाई कर दूंगा। जरूर से आप लोग अपने फोन का name and guys RAM comment box में कमेंट कर देना।
तो गाइस I hope आप लोग को हमारी आज की यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई अच्छी लगी तो प्लीज सभी लोग इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना। और हाँ गाइस जरूर से आप लोग अपना Free fire का लेवल एंड रैंक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमको जाके फटाक से इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। इंस्टा का नेम है गाइस UNIQUE FF TIPS। तो बस यार आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक और नई धमाकेदार सी वीडियो में। तब तक के लिए guys bye bye and guys Radhe Radhe.